खांगरेश पार्टी के अधक्ष्टी सरत पवार जी मंज पर बैठे हुए हमारे देश के सभी पार्टी के नेतागन मोदी के पार्टी को छोड़के मुझे काफी प्रसंता हुई कि हम इस देश के विभीन पार्टी के नेता अलग अलग बैठे थे और नरंदर मोदी ससर रहे थे आगे हम एक नहीं थे एक मंज पर एक एक ओमिद्वार खड़ा नहीं होते थे उसका खम्याजा देश को भगदना पड़ा भगदना पड़ा खरमोदी काफीश में इसका लाव उन्हों ने उठाया हम शुरू से हे यह दलाई लगते रहे हैं कि भाजपा हटाओ देश बचाओ भादन बचाओ जोमन जलाओ और पादन पाटी बोलते रहते थे यह बात सही हो रहा है, सही निकल रहा है इस देश में माइनरटी शुरकषित नहीं है क्या क्या हुआ आपको मालूम होगा इस देश में और क्या हो रहा है कि आज हमारे अल्वसंखक भाई सुरुख्षित नहीं है, महसूस नहीं कर रहे हैं अच्छा। देश में गरीबी बढ़ रही है, मांगाई बढ़ रही है, साथ रुपया किलो भिंडी हो गया भिंडी। तमातर का युभाल है सो जानते ही हैं, जब कि तमातर में कोई स्वाद ही नहीं है, इनके राज में। लगातार लड़ाई लड़ते लड़ते हम लोग आज इस मुकाम पर आए हैं कि अब हम सब पत्ना, बंगलोर और महारास्टा यहां मुमई में। यह मीटिंग के बाद अब एक निशकर्ष पर हम लोग पहुंचे हैं और एक स्वरूप बना है, संगठन बना है, जो पढ़कर के आपको लोग को सुनाया गया। आप सब को याद होगा कि कितना जूट बोल करके, कितना अफ़वा फैला करके इस सत्ता में लोग आए थे। मेरा भी नाम उस समय और देश के निताओं का नाम, इन लोगों ने या परचारित किया था कि इन लोगों का पैसा स्वीश बैंक में जमा, स्वीश बैंक में। और मोदी जी बोले कि हम आएंगे और स्वीश बैंक का पैसा ला करके हम देश के तमाम लोगों को खरके को खता खुलवाया कि पांच-पांच लाख रुपिया जमा करेंगे। पंड़ पंड़ लाख रुपिया हम भी जासा में आगए और हमने भी अपना खता खुलवाया मेरे साथ बेटिया दो बेटा और पती पतने दोनों मिला के 11 हो जाते हैं देखा कि भाई पंड़ स्कूना कर दीजे पैसा काफे मिल जाएगा। आपने तो पस्पालन में कोई पहमानी सर्तानी भर्साचार नहीं किया जो भर्साचार नरिंदर मोदी कर रहे हैं करा रहे हैं। सारे देश भर के लोग खाता खुलवा दिया। सब गरीव गुर्वा आदमी पर चारीत करवाय है लोगों नहीं। मिलए किया तो देश के लोगोंगों को मालूम होगा। आप लोगों को भी मालूम है आप लोगों में में सभी खुलवाए होंगा अपर इसके लोगी। कि हो सकता है भाई मिल जाए पैसा है देश का तो मिल जाए वापस आजा एक पैसा नहीं सब नहीं लोग का पैसा था अभी काफी ग्याजेकार हो रहा होना चाहिए बेज्ञानिकों का होना चाहिए चंद्रियान पर लोग है सब घुमें फिले लोग हमारे बेज्ञानिक देश का नाम उचा हुआ अब हमने सुना है कि मोदी जी अभी यह सोच रहे है और इसलिए पहले ही लोग सबा का मिटिंग में सुना है बोला दिया है हमने यह सुना किसी जी महराजमी ने कहा है कि भाई हम लोग तो अब इतना देश के बेज्ञानिक आगे देश को उंचा कर दिये दुनिया में नाम हो गया हम अपील कर रहे हैं इस रोग के बेज्ञानकों से अपने देश के बेज्ञानकों से मोदी जी को पीछे नहीं रहना चाहिए इनको लोग से कि बात छोड़ो अब सुझ लोग पर इनको पहुंचा पहुंच तो जाओ हाँ दुनिया भर में नाम हो जागा मोदी जी का अंडिका अमेरिका देश का नाम करने के लिए अब ये चल पड़े हैं आगे दसाहरा के बाद इसकी त्यारी कर लें हमारी सुभकमना है कि चले जाए इतनी गरीबी है गुरुवा लोग है बिकारी है चारों तरफ फैला हुआ है और बोलते हैं कि देश आगे बढ़ गया कि देश आगे बढ़ गया देश के नेताओं को कोई भी ऐसा नेता नहीं छूटा आज इसको इडी में, सीबी आई में यह ना फसाय हों सब को फसा के यह हम देखते थे पहले के जबाना में सुनते थे कि जो बड़े लोग होते थे, सामंती लोग होते थे वो गरिबों को और मिडिल क्लास के लोगों को मुकादमा में फसा के और सासन करते थे वो ही इनकी यादत हो गई है और हम लोग ड़ने वाले नहीं है, हमने अपना किड्नी ट्रांस्पलांट कराया है, कोई स्वाक से नहीं कराया है, डाक्टरों ने कहा कि करा लो भाई, हमारी बेटी शिंगापूर में रती है, उसने अपना किड्नी दान दे दिया, जीवन दान दिया हमारी बेटी, और वाँ, इतना हम अपना सरीर का अपरेशन कराया हुए हैं, कोई ठेकना नहीं, और पहले हैं, इस रोप क्या लाव है, एसियन हार्ट इंशूट, डाक्टर पर्णा है यहां, नामी ग्रामी सर्जन है, पांच-छे हमारा अपरेशन हो चुका है, लेकिन आप सब का अशिरवाद और किरपा है, कि हम जिवित हैं, और हम आगे भी, हम काफी मेरा होस्रा मजबूत है, कि हम सहेंगे, और मोदी जी को हटा के ही हम दम लेंगे हम लोग, इसलिए हम लोगों ने संकल्प लिया है, बिलकुल और सुन ले मोदी जी, अब आप समझ लेना, कि पहले से मैं आप से लगते हा रहा हूं, गुजराज के जुद के लड़ाई राहिट के समय से, आपके और आपके गुरू, कोना धक्षा हो? नहीं, नहीं, उनके पाटी क्या धक्षी हो? अद्वानी जी को तो गिरिफ्तारे किया था, वो नहीं भई, अरे अभी जो है मुझे, अमीत साह बताओ, ही कहां के साह नेता हो गए, कब का संगर्श क्या हो भई? हम थे राजसभा में थे, उन दिनों में, भाईरो सिंग से खाव साब जी, उपरास्पती थे, और दंगा जब हुआ तो चारू तरब, देश और दुनिया भर वे, एरोपियन कंट्री ने अपने नागरिकों को मना कर दिया, कि मत जाना उदर, भारत में मत जाना, और इनको, इनका प्रवेश भिजनी से धो गया था भी देशो में, आप सब लोगों को मालूम है, कि स्थरका इनका इतिहास रहा है, हम गमची विछा के फ्लोर अब दी हाउस भूमा बैठ गया आगे, चेर्मन के शेर के नीचे, हम कहा कि मोधी को गिरफतार करो, गिरफतार नहीं उठे गया है, शाद उत्तरब से हाउस गरम हो गया, गरम हो गया हाउस, और गरम होने के बाद काफी उनको परसानी हुई, और स्वर्गे अटल विहारी बाज पेजी, वो नेता थे, वैसा नेता हमने नहीं देखा, उन्होंने कहा, नरेंगर मोधी को, कि राज धरम, एक कोई चीज होता है, राज धरम, लेकिन जो आदमें, गरम पारी के बाद इतना सारा पिपक, सब लोग हम लोग जूट गए थे, कि वही कम से कम, कंडें भी करो उनके एक्षन को, नहीं किया है लोग, डिप्लोर, डिप्लोर, डिप्लोर मतलब किया कि, अभी नहीं, अंदर से नहीं निकलाई लोग हो, कि हम निंदा करें, इतने बड़े दर संहार हुआ था, क्या क्या हुआ, उसको दोहराने की जुरूरत नहीं है, हम सब लोग ज़्यादा भासन नहीं, भासन का तो मेरा, हमारे दिदी भी यहां बैठी हुई है ममतादी, निकल गई, आज़े चले, सारे योज़ समय लोग थे हमारे साथी, बालू जी भी निकल गई, वो भी निकल गई, हम क्यों फीचर हैं, हम भी निकल गई, फ्लाइट के टाइम आवगे आप, तो आप सब पत्रकार भाईयों को मैं परनाम करता हूं, सलाम करता हूं, अदाब करता हूं, हम सब एक हैं और एक होकर के हम लोग, इस लड़ाई को लड़ रहे हैं और राहुल गांदी जी को भी हम काफी मजबूती के साथ इस्वास हम दिलाते हैं कि हम सब एक जोट हो करके सभी लोगों को एकोमोडेट करके आगे सीट सेरिंग अब शुरू होगा सीट सेरिंग और सीट सेरिंग में हम लोग सब लोग सफल होगा कोई दिकत कठनाई नहीं होगी कहीं कोई हटल नहीं होगा आपना कुछ नुक्सान करके भी हम लोग इंडिया को ये संग है हम लोग जीताएंगे और मोदी को हटाएंगे और देश को बचाएंगे सभी लोगों को नमस्कार जिन्दावाद सब पनाम है क्या सलो ठाइम भी हो गया तो नमस्ते सब लोगों पनाम पावर साहब के लिए भी हम लोगों की सुपकावना है आप पुराने नेता हैं डटे रहिएगा अपना पार्टी को मजबूत रखिये हम लोगाव के साथ है